लेकिन वैश्वीकरण के ये दावे सही हैं या गलत हैं, इसको भी आज गंभीर चुनौती दी जा रही है। चुनौती देने वाले कौन हैं? एक तो पर्यावरणविद हैं, एनवायरमेंटलिस्ट हैं। वो कहते हैं, अरे जागो, सावधान हो जाओ, ग्लोबल वार्मिंग, उसकी चेतावनी दे रहे हैं। एनवायरनमेंट इरोजन, पर्यावरण का क्षरण हो रहा है, उसकी चेतावनी दे रहे हैं। वो कहते हैं ये वैश्वीकरण और कुछ नहीं है, ये पूंजीवाद और साम्राज्यवाद का ही दूसरा चेहरा है, नया नाम रखकर आ गया है। विकासशील देशों का ये आर्थिक शोषण करेगा, आर्थिक गुलामी को बढ़ाएगा। इस वैश्वीकरण से विकसित देशों में बेरोजगारी बढ़ेगी, विकासशील देशों में रोजगार घटेगा। पहले व्यक्ति के हाथ में पूंजी सिमटती थी, अब बहुराष्ट्रीय कंपनियों के हाथ में पूंजी का केंद्रीकरण हो जाएगा। और आज कुछ बहुराष्ट्रीय कंपनियों के हाथ में पूंजी का केंद्रीकरण इतना अधिक हो गया है कि उनकी सकल पूंजी कई देशों की सकल पूंजी से ज़्यादा हो गई है। वैश्वीकरण के कारण प्रकृति के ध्वंस की प्रक्रिया तीव्र हो गई है। पर्यावरण नष्ट होगा, जलवायु परिवर्तन होगा, मनुष्य के लिए पर्यावरण क्षय हो जाएगा, इसके भीषण परिणाम होंगे और आज की पीढ़ी अपने सुखोभोग के लिए पर्यावरण का जो क्षय करेगी उसकी कीमत हम तो पर्यावरण को निचोड़ के पी लेंगे, लेकिन आने वाली पीढ़ियाँ क्या करेंगी, हमारी संतानें क्या करेंगी। वैश्वीकरण और उससे जुड़ी हुई उत्पादन व्यवस्था सुखोपभोग के नाम पर प्रकृति और पर्यावरण से मिलने वाले लाभों से वंचित होगी। ऐसा एक भयंकर दृश्य भी उपस्थित किया जा रहा है। ये कॉन्टेक्स्ट है जिस कॉन्टेक्स्ट में हम पंडित दीनदयाल जी के एकात्म मानव दर्शन का मूल्यांकन कर सकते हैं। एकात्म मानव दर्शन के तत्व क्या हैं? एकात्म मानव दर्शन का एक तत्व सृष्टि का एकात्म विचार, ये एक तत्व है। सब कुछ दृश्यमान जो है वो एक है। अगर सब कुछ एक है तो उसमें से दूसरा तत्व निकलता है परस्पर पूरकता, परस्परावलंबन। मैं और आप एक हैं, दो नहीं। सागर और सागर का जलबिंदु एक हैं। तो फिर ये परस्पर पूरकता ना कि परस्पर द्वेष, परस्पर पूरकता ना कि परस्पर विरोध। मैं और आप मिलकर ही तो एक पूर्ण बनते हैं। मुझे पूरा मंत्र तो याद नहीं, स्वामी जी बैठे हैं। एक बहुत सुंदर मंत्र है कि पूर्ण में से पूर्ण को निकाल लेने पर भी पूर्ण ही शेष रहता है।
हाँ, आप शून्य में से शून्य को माइनस कीजिए तो क्या आएगा? शून्य ही आएगा। तो हम सब पूर्ण हैं, मैं भी पूर्ण हूँ, आप भी पूर्ण हैं। ये परस्पर पूरकता और परस्पर परस्परावलंबन, ये दूसरा तत्व हो गया। तीसरा तत्व विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन। इकोनॉमी के क्षेत्र में, शासन व्यवस्था के क्षेत्र में, राज्य व्यवस्था के क्षेत्र में भी डिसेंट्रलाइजेशन, सारी ताकत ऊपर केंद्रित हो जाए, पार्लियामेंट, केंद्र सब कुछ चलाए और नीचे ग्राम पंचायतें सूख जाएँ, ग्राम स्वराज्य मिट जाए। ये मॉडल पसंद नहीं है दीनदयाल जी को। इसलिए अर्थव्यवस्था विकेंद्रीकरण के सिद्धांत के आधार पर चले, समाज व्यवस्था विकेंद्रीकरण के आधार पर चले और राज व्यवस्था भी विकेंद्रीकरण के आधार पर चले। इसी में से ग्राम स्वराज्य कह लो, इसी में से स्वराज्य कह लो, ये एक तत्व, तीसरा तत्व हो गया। चौथा तत्व है अंत्योदय, जिसका मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ। ये सब चीज़ें मिलाकर चार तत्व, इनको आप इकट्ठा कर लीजिए तो these four factors elements is equal to एकात्म मानववाद। इनको मिला लो तो ये एकात्म मानववाद है, ये उसका व्यावहारिक पक्ष हो गया। अब सबसे पहले सृष्टि के एकात्म विचार की बात करें। यह सृष्टि जड़ और चेतन तत्वों से बनी है। सभी प्रकार के जीव, पशु पक्षी, जलचर, थलचर, नभचर, मानव प्राणी, ये सृष्टि के चेतन अंग हैं। ये अपने जीवन निर्वाह के लिए जड़ सृष्टि पर अवलंबित हैं। मैं आपके सामने बोल रहा हूं क्योंकि सांस ले रहा हूं, जिंदा हूं, बाहर वायु है, वो प्रकृति है, उसके कारण श्वास ले रहा हूं तो बोल रहा हूं, इसलिए निर्भर हूं ना मैं वायु पर, पवन पर। मुझे ऐसी जगह बंद कर दिया जाए जहां पर पवन का प्रवेश ना हो तो मैं जीवित नहीं रहूंगा। तो मेरा अगर जीवन ही पवन पर आधारित है तो मेरे और पवन के बीच में सामंजस्य होना चाहिए कि मैं उस पवन को गंदा करूं, दूषित करूं, बिगाड़ूं, विकृत करूं। ये जड़ और चेतन दोनों का आपस में सामंजस्य हो गया। ये जो एकत्व है ये भारतीय चिंतन का वैशिष्ट्य है और इसीलिए हमारे यहाँ कहा है कि हम दूसरों को क्यों छेड़ें, क्यों तंग करें, क्यों परेशान करें।
इसी में से क्षमा, इसी में से वैष्णव तंते तेने कहिए जे जाने पीर पर आई रे। हम किसी को क्यों छेड़ें? वो जी रहा है अपने तरीके से जिए, मैं जी रहा हूँ अपने तरीके से जिए। क्यों एक दूसरे की ज़िंदगी में दखल दे? अब होता क्या है, दुनिया के बहुत से तनावों का कारण क्या है? हम एक दूसरे को छेड़ते हैं, तंग करते हैं, राष्ट्र छेड़ते हैं, एक दूसरों को तंग करते हैं, तो उससे झगड़े पैदा होते हैं। हमारे यहाँ एक फोक कवि हुए हैं, लोक कवि हुए हैं, नाम मुझे ध्यान नहीं उनका, उनका एक बड़ा सुंदर पंक्ति है जिसमें वो कहते हैं कि विधाता ने ये नाना प्रकार के जीव बनाए हैं, अरे ये अपने अपने ढंग से क्रीड़ा कर रहे हैं, खेल रहे हैं, उन्हें खेलने दो, हम क्यों टांग अड़ाएं, क्यों दखल दें। पंक्ति है उस कवि की, विधि के बनाए जीव जेते हैं जिते के तिते, खेलत फिरत तिन्हें खेलन फिरन दे। विधि के बनाए जीव जेते हैं जीते के तिते, विधाता के बनाए हुए प्राणी इस संसार में जितने हैं जैसे हैं, खेलत फिरत अपने अपने ढंग से क्रीड़ा कर रहे हैं, तिन्हें खेलन फिरन दे। हम उनसे क्यों वैर मोल लें, क्यों विरोध मोल लें, उनको खेलने फिरने दें। ये जो उदारता, ये जो मैग्नेनिमिटी, ये जो विशालता, ये जो सबको अपना बनाने का भाव है, इसी को अहस्तक्षेप कह सकते हैं। सारे संसार के झगड़े, टंटे, तनाव, चाहे घर के अंदर भी हों, वो हस्तक्षेप के कारण होते हैं। आप जरा हस्तक्षेप की नीति पर चलिए तो झगड़े दूर हो जाएंगे, घर में, परिवार में, समाज में, इधर उधर। तो इसलिए फिर टकराव का रास्ता छोड़कर हमको सहयोग का रास्ता अपनाना होगा। ये हमारे यहाँ का जीवन दर्शन भी कहता है और इसी को कहा श्री दीनदयाल जी ने भी, ये कल्याण का मार्ग है। हमारे यहाँ पर तीन ऋणों की कल्पना की गई है। हम सब पर कर्ज चढ़ा है, कर्ज चढ़ा है अन्योन्य आश्रित होने का। हम तो प्रकृति का दोहन करने के लिए लगे हैं, लेकिन प्रकृति हमको कितना देती है। अब देखिए, सूर्य अपना प्रकाश स्वयं तो नहीं भोगता, अपना ताप स्वयं तो नहीं भोगता, हमको दे देता है। नदियां अपना जल दे देती हैं, बादल अपना जल दे देते हैं, पेड़ अपनी छाया देते हैं, अपना फल खुद नहीं खाते, हमको देते हैं। ये प्रकृति का ऋण है कि नहीं हम पर? और हमारे यहाँ पर प्रकृति को कहा गया है देवता, तो ये देव ऋण है। ये देव ऋण है अगर हम पर, तो जिस पर कोई ऋण चढ़ा हो उसको नींद नहीं आती, उसको शांति और आनंद कब मिलता है? जब वो उऋण हो जाता है। ये प्रकृति का ऋण हम पर है, इससे हम उऋण कैसे हों? इससे उऋण होने का एक ही तरीका है कि हम भी दें, हम भी दें, हम भी दें। हमारे यहाँ तीन ऋणों की कल्पना है। एक देव ऋण है, एक ऋषि ऋण है, एक पितृ ऋण है। ये तीन ऋणों की कल्पना ही एक आत्ममानववाद है। हम पर इतना उपकार है इस सृष्टि का कि हम उससे लड़ें कि उससे उऋण हों। देना, देना, ये दान, भारतीय संस्कृति में दान पर बहुत जोर है। इतना जोर है दान पर कि रहीम का एक दोहा है, वो कहते हैं कि अगर नाव में, किश्ती में जल बढ़ने लगे, पानी बढ़ने लगे और घर में दाम बढ़ने लगे, पैसा आने लगे, तो अक्लमंदी इसमें ही है कि दोनों हाथों से नौका का पानी निकालिए, नहीं तो डूब जाएंगे। और घर में अगर बहुत दाम इकट्ठा हो गया तो दोनों हाथों से निकालो, दो दो हाथ उलीचिए, ये सज्जन को काम। दोनों हाथों से उलीचो, बाहर निकालो, दान ये जोड़ता है हमको। सब कुछ मैं भोग लूं, सब कुछ अपने में केंद्रित करके मनुष्य कैसे विकास करेगा, ये एक मूल बात है जिसको कहा गया। अब आप देखिए, आज की पश्चिमी सोच विश्लेषण पर आधारित है, संश्लेषण पर नहीं। सब चीज को काटो, तोड़ो, अलग-अलग करके दिखाओ, तो मनुष्य को भी तोड़ दो, कह दो ये मनुष्य का शरीर है, फिजिकल एस्पेक्ट, ये उसका मन है, बुद्धि है, ये उसका अलग पक्ष है। पर हम कहते हैं कि मनुष्य तो इन चारों का समुच्चय है और इन चारों के कोर में एक और तत्व है, वो है आत्म तत्व। उसकी ये अभिव्यक्तियां हैं। मनुष्य मात्र शरीर नहीं, मात्र मन नहीं, मात्र बुद्धि नहीं, वो तो आत्मा भी है, इसलिए उसका समूचा विचार हो। तो फिर अगर समूचा विचार होना है तो मनुष्य के इन सभी पहलुओं की हम समग्र चिंता करें, ये एक आत्मविचार हो गया।
इसी ढंग से आप संस्थाओं को देखिए, व्यक्ति है तो परिवार है, व्यक्ति और परिवार में टकराव हो जाए तो क्या होगा? परिवार बिखर जाएगा। फिर परिवार है तो समाज है, समाज है और राष्ट्र है, राष्ट्र है तो अखिल विश्व है। ये कई घेरे हो गए, घेरे के अंदर घेरा, पर ये सब घेरे जुड़े हुए हैं। व्यक्ति का प्रसार होता है परिवार तक, परिवार का प्रसार होता है समाज तक, राष्ट्र तक, और उसका फिर सारी मानवता तक। और फिर क्या होता है उसमें से? ये सब एक दूसरे के परस्पर अवलंबित हैं। तो फिर तुम सब मेरे अवयव हो, इसमें कुछ भी ना कमी है। अयम निजः परोवेत्ति गणना लघुचेत साम उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम। अनिकेत की भावना पैदा होती है। इसमें से समन्वय, सामंजस्य, परस्पर पूरकता, टकराव दूर होना, वसुधैव कुटुंबकम की भावना, द्वैत समाप्त हो जाना, कुछ भी अन्य ना रहना, ये सब इसी में से प्रवाहित होते हैं और सब झगड़े, टंटे, खिंचाव, तनाव उसमें से दूर होते हैं। मैंने विकेंद्रीकरण का जिक्र किया, उसका मैं बहुत विस्तार नहीं करता। गांधी जी भी विकेंद्रीकरण के पक्ष में थे और उन्होंने कहा कि ऊपर सब कुछ केंद्रित होता जाए ये रास्ता ठीक नहीं, आप छोटी इकाई को, ग्राम इकाई को केंद्र मान, मानकर आर्थिक विकास की कल्पना करें, योजनाएं बनाएं। विनोबा भावे ने स्वराज्य की बात कही, छोटी इकाइयों को देखना। और दीनदयाल जी भी कहते हैं कि हम ग्राम इकाई को अपने आर्थिक विकास की इकाई के रूप में देखकर एक मॉडल विकसित करें, देखें वो मॉडल कल्याणकारी होता है कि नहीं। विकेंद्रीकरण में एक चीज़ और भी आती है, वो है कि स्थानिक संसाधन जो लोकल रिसोर्सेज हैं उनको, उनको इस्तेमाल करना और लोकल रिसोर्सेज हों और लोकल श्रम शक्ति हो, वहीं का आदमी वहीं के संसाधनों को इस्तेमाल करके उत्पादन करे। अब सब कुछ वहाँ से खींच खींच कर बाजार में केंद्रित होता जाए, गाँव सूखते चले जाएँ, गांवों से निष्क्रमण होता जाए, शहर बढ़ते चले जाएँ, ये एक असंतुलन, ये ठीक नहीं है। इसलिए विकेंद्रीकरण पर बहुत जोर दीनदयाल जी ने दिया और मुझे लगता है कि आज इसको स्वीकार किया जा रहा है। जब शुमाकर कहते हैं स्मॉल is beautiful तो उसका यही भाव है। और जब वो कहते हैं कि भाई ये जो टेक्नोलॉजी है इसका ह्यूमन फेस होना चाहिए, तो वो दीनदयाल जी जो कुछ सोच रहे हैं बहुत कुछ उसी ढंग की बात कहते हैं। तो इसमें विकेंद्रित अर्थव्यवस्था, इसमें शोषण की गुंजाइश कम है और केंद्रीभूत अर्थव्यवस्था, उसमें शोषण की गुंजाइश बहुत ज़्यादा है। अब हम सोच लें कि हम कौन सी अर्थव्यवस्था के रास्ते पर चलना चाहते हैं। समाजवादी व्यवस्था, साम्यवादी व्यवस्था भी केंद्रीभूत उत्पादन व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है, और पूंजीवादी व्यवस्था भी केंद्रीभूत अर्थव्यवस्था है। इन दोनों से हटकर विकेंद्रित अर्थव्यवस्था का विचार ये गांधी जी ने भी रखा, यही विचार श्री दीनदयाल जी ने भी रखा। मैंने करुणा और संवेदना की बात बहुत कह दी, अंत्योदय की बात कह दी, मैं उसका जिक्र नहीं करता। मैं दीनदयाल जी के कुछ उदाहरण देता हूँ। उन्होंने 22, 23, 24, 25 अप्रैल को चार भाषण दिए थे। वो भाषण ही बुनियाद हैं एक आत्मानववाद के दर्शन की। उसमें उन्होंने कहा कि भारतीय संस्कृति की पहली विशेषता ये है कि वो संपूर्ण जीवन का, संपूर्ण सृष्टि का संकलित विचार करती है। जीवन की विविधता अंतर्भूत एकता का आविष्कार है, इसलिए उसमें परस्पर अनुकूलता है। उन्होंने एक पेड़ का उदाहरण दिया। उन्होंने कहा कि बीज की एकता ही पेड़ के मूल, तना, शाखाएँ, पत्ते, फूल और फल इन विविध रूपों में प्रकट होती है। बीज के साथ उसका एकत्व बना रहता है। फिर दीनदयाल जी का एक और उदाहरण पढ़ता हूँ। वो कहते हैं कि संसार में एकता का दर्शन कर, उसके विविध रूपों के बीच परस्पर पूरकता को पहचान कर, उनमें परस्परानुकूलता का विकास करना तथा उसका संस्कार करना ही संस्कृति है। प्रकृति को ध्येय की सिद्धि के अनुकूल बनाना संस्कृति तथा उसके प्रतिकूल बनाना विकृति है। फिर वो कहते हैं कि मनुष्य एक समग्र इकाई है, उसे मन, बुद्धि, आत्मा और शरीर का समुच्चय मानना चाहिए। दीनदयाल जी के शब्द हैं, हम उसको टुकड़ों में बांटकर विचार नहीं करते। आज पश्चिम में जो तकलीफें पैदा हुई हैं उनका कारण यह है कि उन्होंने मनुष्य के एक एक हिस्से का अलग अलग विचार किया है।
तो पश्चिम की जीवन पद्धति की ये एक मौलिक गलती है और इसी की वजह से पश्चिम ने समृद्धि तो बहुत बटोर ली, पर क्या समृद्धि बटोर कर भी पश्चिम सुखी हो गया है? ये सवाल आज भी बहुत रेलेवेंट है, प्रासंगिक है। क्योंकि आप भौतिक साधनों को जुटाने के पीछे पड़े रहें और उससे आत्मकल्याण का, मोक्ष का, मुक्ति का, भीतर के आनंद का रास्ता छोड़ दें तो ये आनंद तो अधूरा हो गया। इसलिए हमारे यहाँ पर निश्रेयस और अभ्युदय, इन दोनों की बात कही गई है। निश्रेयस का मतलब है आंतरिक आनंद, मोक्ष, मुक्ति, आत्मा का आनंद, और अभ्युदय का अर्थ है एक लौकिक सोशल वेलफेयर कह लीजिए उसको। अधिक से अधिक हम अभ्युदय को कहना चाहें आज की ज़रा नरम भाषा में तो उसको हम कहेंगे सोशल वेलफेयर। और एक स्पिरिचुअल वेलफेयर, निश्रेयस स्पिरिचुअल वेलफेयर, अभ्युदय सोशल वेलफेयर, ये दोनों को हमको एक साथ लेकर चलना है। हमको सोशल वेलफेयर के चक्कर में जो स्पिरिचुअल वेलफेयर है उसकी उपेक्षा नहीं कर देनी। अभ्युदय की दौड़ में हम निश्रेयस को भूल जाएं, ये उचित नहीं है। तो दीनदयाल जी कहते हैं कि भाई अर्थ का अभाव बुरा है तो अर्थ का प्रभाव, प्रभाव का मतलब है डोमिनेंस, अर्थ का अभाव बुरा है तो अर्थ का प्रभाव या डोमिनेंस ये भी बुरा है। इसलिए अर्थ का अभाव और अर्थ का प्रभाव, इन दोनों के बीच से अर्थ का सम्यक भाव, ये बीच का रास्ता ढूंढना ये आवश्यक है। यहाँ धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की बात कही गई। अर्थ हो, काम हो, उसके ऊपर नियंत्रण किसका हो? धर्म का नियंत्रण हो, धर्म चालित व्यवस्थाएं हो, हमारी अर्थव्यवस्था धर्म चालित हो, हमारी शिक्षा व्यवस्था धर्म चालित हो, हमारी राज व्यवस्था धर्म चालित हो। धर्म का मतलब क्या है? धर्म का मतलब है नीति, नीति का मतलब है फर्ज, फर्ज का मतलब है दूसरे से जुड़ना। दूसरे से जुड़ते हैं जब मन में संवेदना हो। मन में संवेदना तब होती है जब मैं और वो एक होते हैं। ये एकत्व की अनुभूति में से संवेदना बहेगी। संवेदना में पर आधारित समाज नीतिपूर्ण होगा। नीति का ही नाम।